हेलो एवरीवन, आज हम देख रहे हैं ग्रीन पैनल इंडस्ट्रीज़ का शेयर और ये है आपके सामने इसका वीकली चार्ट। वीकली चार्ट पे आप देखिए जो प्राइस था अभी तीन सौ अड़सठ, तीन सौ उनहत्तर का चल रहा है। इसने हाई बनाया था आपका अप्रैल दो हज़ार बाईस में छह सौ दस छह सौ पंद्रह के आसपास इसने हाई बनाया था। उसके बाद में जो नीचे इसने बॉटम बनाया है वो करीब दो सौ अट्ठावन और वहाँ से रिकवर होते हुए अभी तीन सौ अड़सठ का भाव चल रहा है इसका। अगर हम इसका डेली चार्ट पे देखेंगे तो डेली चार्ट पे आप देखिए जो प्राइस है वो आपका जो है सेकंड टाइम इसने फर्स्ट टाइम यहाँ पे two hundred day moving average पे सपोर्ट लिया था अगस्त दो हज़ार तेईस में। उसके बाद में फिर आपका नवंबर दो हज़ार तेईस में फिर इसने two hundred day moving average पे सपोर्ट लिया है और प्राइस जो है वापस से हायर लो बनाते हुए अभी तीन सौ अड़सठ नाइन पे चल रहा है। सो, अब यहाँ से ये तो हो गया इसका टेक्निकल्स और अब हम देखते हैं इसका एक बार चल के फाइनेंशियल्स कैसा है, फिर देखेंगे इसका टारगेट्स क्या होगा। सो, ये है अभी जो स्टॉक का पी है चौबीस पॉइंट पाँच का है, return on capital employed सत्ताईस परसेंट और return on equity चौबीस परसेंट अराउंड, दोनों काफ़ी अच्छा है रिटर्न ऑन। फिर इसके बाद में अगर देखेंगे डेट टू इक्विटी रेशियो तो पॉइंट वन फोर है, ये भी तो काफ़ी कम debt, almost debt free company है। पैग जो P price to earning growth जो आपका रेशियो है वो भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। इसके साथ साथ प्रमोटर होल्डिंग तिरेपन परसेंट का है और अगर देखेंगे तो इंडस्ट्री का पीई से भी काफ़ी अभी स्टॉक का पीई काफ़ी कम चल रहा है। और अगर हम इसके क्वार्टरली प्रॉफिट्स देखेंगे तो क्वार्टरली प्रॉफिट ऑलमोस्ट सैंतीस और उसके बाद में इकतालीस नेट प्रॉफिट जो है पिछले दो क्वार्टर के, तो ऑलमोस्ट स्टेबल से हैं, ठीक है। उसके पहले आप अगर देखेंगे दिसंबर दो हज़ार बाईस में भी अड़तीस था, तो बीच में एक बार इसमें प्रॉफिट में राइज देखने को मिला था। So quarterly profit almost same है। ईयर ऑन ईयर अगर देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर अगर देखेंगे दो हज़ार बाईस के कंपैरिजन में तो तेईस में आपका सेल्स इंक्रीज हुआ है सोलह सौ पच्चीस से सत्रह सौ तिरासी करोड़ और आपका नेट प्रॉफिट भी है दो सौ चालीस से दो सौ सत्तावन करोड़ आपका नेट प्रॉफिट इंक्रीज होके बढ़ा है, ठीक। सो अभी ये चलते हैं वापस से आप हमारा इसका जो वीकली चार्ट है और हम देखते हैं यहाँ पे हमारे टारगेट्स क्या होने वाले हैं। सो करंट लेवल तीन सौ अड़सठ से अगर हम नीचे देखेंगे तो फर्स्ट जो हमको सपोर्ट लेके चलना है वो होगा आपका ये वाला जो ग्रीन रेड कैंडल बना था इसका लो, ठीक है। सो ये है करीब करीब आपका तीन सौ अड़तीस का लेवल और करंट लेवल से है आठ परसेंट। सो ये होगा फर्स्ट सपोर्ट आपका तीन सौ अड़तीस के आसपास और दूसरा जो इम्पोर्टेंट जो सपोर्ट होगा आपका ये होगा तीन सौ पच्चीस के आसपास, जो कि करीब करीब आपका नीचे दस से ग्यारह परसेंट के आसपास होगा आपका। सो ये दो आपको नीचे सपोर्ट लेके चलना है, तीन सौ अड़तीस और तीन सौ पच्चीस। अगर ऊपर की साइड हम टारगेट्स देखेंगे तो फर्स्ट जो टारगेट हमारा होगा वो होगा चार सौ छब्बीस का, जो कि करीब करीब आपका पंद्रह से सोलह परसेंट ऊपर है फर्स्ट टारगेट। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा हमारा पाँच सौ दस का, ये फाइव वन जीरो का, जो कि करीब करीब थर्टी एट परसेंट आपका होने वाला है सेकंड टारगेट। और फाइनल टारगेट अगर हम इसको ऑल टाइम हाई तक होल्ड करेंगे तो आपको यहाँ पे छः सौ दस छः सौ पंद्रह के आसपास जो लेवल है वो वहाँ पे आपको करीब करीब sixty six sixty seven percent देखने को मिल सकता है। सो ये थे तीन टारगेट्स और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।